नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि गैस गीजर एक घंटे में लगभग कितनी गैस इस्तेमाल करता है। आज मैं आपको पूरा एक्यूरेट ही बताऊंगा, लगभग का शब्द हम हटाई देते हैं। आपने कई बार इस क्वेश्चन को पूछा है, तो मैं आपको इस वीडियो में जो विभिन्न कंपनियों के गैस गीजर हैं वो कितनी गैस कंज्यूम करते हैं एक घंटे में, वो बातें भी मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा और साथ में मैं यह कोशिश भी करूंगा कि आप अपनी गैस की बचत कैसे कर सकते हैं उसके बारे में भी मैं आपको बताता रहूंगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम, अगर आपके पास अराइज कंपनी का गैस गीजर है तो आपका गीजर जो कंपनी बताती है कि हमारा गैस गीजर एक घंटे में 700 ग्राम पर आवर गैस गीजर का कंज्यूम करता है, और जब इसे चेक किया गया, इसको कसौटी पे परखा गया तो 712 ग्राम गैस इसने पर आवर्स कंज्यूम की, जो कि एक अच्छा रिजल्ट था। उसके बाद दोस्तों बजाज कंपनी का गीज़र, कंपनी कहती है कि आठ सौ अड़सठ ग्राम पर आवर हमारा गैस गीज़र गैस कंज्यूम करता है, और जब इसे परखा गया तो ये 870 ग्राम पर आवर गैस इसने कंज्यूम की। अभी आप जो देख रहे हैं दोस्तों, ये गैस गीज़र के गैस कंट्रोल करने वाला वाल्व है। ये जितने भी वाल्व आपके गैस गीजर में होते हैं वो स्मूथली घूमने चाहिए, कोई भी वाल्व जाम नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके गैस गीजर की परफॉर्मेंस में कमी आ जाएगी। उसका एक रीजन है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों ईसन कंपनी का गीजर है, कंपनी कहती है सात सौ सतासी ग्राम हमारा गैस गीजर गैस कंज्यूम करता है, और जब इसे परखा गया तो ये 823 ग्राम गैस इसने कंज्यूम की, जो कि इनके मानक से ज़्यादा थी। अगर आप अपने गैस गीजर में गैस का बचत करना चाहते हैं तो उसके बर्नर को भी साफ आपको रखना चाहिए। उसके बाद दोस्तों फैबिनो कंपनी का, कंपनी कहती है 800 ग्राम, और जब उसे चेक किया गया 826 ग्राम गैस उसने कंज्यूम की, जो कि एक ठीक प्रकार का रेशियो था। उसके बाद कैनस्टार कंपनी का गैस गीजर 790 ग्राम पर हावर्स गैस कंज्यूम करता है। खैतान का गैस गीजर नौ सौ सैंतालीस ग्राम पर आवर गैस यूज़ करता है, और जब उसे परखा गया तो आठ सौ सतानवे यानी कि उससे भी कम गैस उसने कंज्यूम की, जो कि एक अच्छा रिजल्ट था। मार्क कंपनी का गैस गीजर 790 ग्राम गैस कंज्यूम करता है एक घंटे में, और जब उसे परखा गया तो सात सौ बानवे ग्राम उसका रिजल्ट निकल के आया। राकोल्ड का गैस गीजर एक किलो तैंतीस ग्राम यानी एक किलो के लगभग गैस कंज्यूम करता है, जब उसे परखा गया तो उसने 800 ग्राम गैस ही यूज़ की, जो कि एक काफ़ी अच्छा रिजल्ट था। थर्मोकिंग का गैस गीजर नौ सौ सैंतालीस ग्राम गैस इस्तेमाल करता है, और जब उसे परखा गया रिजल्ट पाँच सौ अठासी ग्राम उसने गैस कंज्यूम की, जो कि एक अच्छा रिजल्ट था। विनस कंपनी का नौ सौ सैंतालीस ग्राम और क्रम्पटन ग्रीव्स कंपनी का 790 ग्राम गैस यूज़ करता है एक घंटे के अंदर, और जब उसे कसौटी पर परखा गया तो 823 ग्राम गैस उसने यूज़ की। तो दोस्तों ये था रेशो और आपके सवाल का जवाब भी कि एक गैस गीजर एक घंटे में कितनी गैस कंज्यूम करता है। तो अगर आप अपने गैस गीजर में गैस की बचत करना चाहते हैं तो आपको जो तीन हमारे नोब गैस गीजर पर होते हैं उनका अच्छी तरह से इस्तेमाल करना चाहिए। हमारे गैस गीजर में तीन बर्नर होते हैं, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं। अगर बाहर का जो एम्बिएंट टेम्परेचर है वो ज़्यादा ही नीचे की तरफ यानी कि ठंडक में चला गया है तो आप तीनों बर्नर का इस्तेमाल करें। अगर बाहर का एम्बिएंट टेम्परेचर ज़्यादा है यानी कि उसमें ठंडक ज़्यादा नहीं है तो आप एक बर्नर का या फिर दो बर्नर का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपके गैस की बचत होती है। और ये सभी सेटिंग्स इसीलिए दी जाती हैं कि आप एम्बिएंट टेम्परेचर के हिसाब से इनको सेट करके अपने गैस की बचत कर सकें। मैंने वो सभी मापदंड आपको बताया कि कौन सी कंपनी का गैस गीज़र कितनी गैस कंज्यूम करता है और हमारा गैस गीज़र लगभग एक घंटे में 700 या 800 ग्राम गैस कंज्यूम कर लेता है। अगर आप सभी पैरामीटर ठीक से सेट करेंगे तो। अगर आपने अपने गैस गीज़र की सर्विस नहीं करवाई, बर्नर को साफ़ नहीं करवाया टाइम से, या उसकी प्रिवेंट मेंटेनेंस नहीं करवाई, तो ये मापदंड जीरो हो जाता है, यानी कि फिर कोई ज़रूरी नहीं है कि जो कंपनी कहती है कि वही गैस कंज्यूम हो। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।